पूर्वे विधानसवा ध्यक्ष और कॉंग्रेस प्रत्याशी राजेंदर सिंग ने व्यापारियों की समस्याओं के निदान की बात करते हुए सतना में नर्मदा विकास प्राधी करण की तरज पर टमस विकास प्राधी करण बनानी की बात कही सर्वे वियापारी सम्मेलन का आयोजन कॉंग्रेस ने अमरपाटन में किया जहाँ पूर्वे विधानसवा उपाकधेक्षवा कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्यार्शी राजेंदर सिंग ने वियापारी लोगों से समर्थन मांगा जहां अमरपाटन से जुड़े मौहारी कट्रा सरकल हटने से उनसर गाव अमरपाटन विधान सवा से दूसरी विधान सवा में चले गए थे जिससे वियापारियों को वियापार में हानी हो रही थी जिसे कॉंग्रेस प्रत्याशी दौरा दो बार अमर पाटन में जुड़वाने की बात कही गई राजेंदर सिंग ने कहा कॉंग्रेस की सरकार आने पर नर्मिदा विकास प्राधी करण जैसे सतना जले के लिए टमस विकास प्राधी करण बनाया जाएगा यहां से लगबक 60-70 गाओं कट कर इस इलाके से रामपूर बगिलान में जुड़ गए हैं तो अब यहां उतने ही गाओं हमें लाना उससे और ज्यादा कोशिश हम करेंगे कि हमर पाटन हमारे SDM छेतर में अनूर गाग में जुड़ जाएं ताकि यहां का जो व्यापार है फले फूले और बैतर हो यह मेरी कोशिश अब यह तो नतीजे बताएंगे लेकिन आये थे काफी लोग आये थे मेरी बातें सुनी मैंने अपनी बात रखी निवेधन किया आग्रह किया लोगों से परिणाम बताएंगे आपने शायद ना पढ़ा होगा और लोगों को मालूम नहीं होगा कि इस तरह से नर्वदा विकास प्रादिकरण है नर्वदा के घाटों का निर्मान नदी में निरंतर प्रवार है जल में व्रक्षावरोपन दोनों की दोनों तरफ जो कैश्मेंट एरिया है प्रादिकरण एक गठन किया गया है पहले से गठित है एक हम टमस विकास प्रादिकरण में गठित कर रहे हमारे वचन पत्र में कौन है किस पर भारी हर तरफ बेरोजगारी किसकी है ये जिम्मेदारी हम दिखाएंगे सिर्फ सच हर रोज दखल न्यूस पर आप देख रहे हैं दखल न्यूस